मॉर्निंग फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी? आपको चैनल में welcome है।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ अपनी बड़ी बेटी भव्या का मॉर्निंग का रूटीन शेयर कर रही हूँ। वो सो के उठ चुकी है, इस टाइम पे वो ब्रश कर रही है। अभी उसको स्कूल जाना है तो वो अर्ली मॉर्निंग साढ़े छः बजे उठ चुकी है। उठ के सबसे पहले अपना वो फ्रेश अप हो जाती है, उसके बाद मैं उसको लिए कुछ खाने के लिए दूँगी। तो आज मैंने उसके लिए ब्रेकफास्ट में एग बॉयल किया है। तो यहाँ पे मैंने दो अंडे लिए, उनको बॉयल करके उसको कट करके इस तरीके से दे दूँगी। मैंने इसके ऊपर एडिट कुछ भी नहीं डाला है क्योंकि उसको प्लेन एग ही खाना ज़्यादा पसंद है। वो आजकल मॉर्निंग में दूध पीकर नहीं जाती है स्कूल, तो मैं उसको इस तरीके से देती हूँ जिससे कि उसको थोड़ा प्रोटीन भी मिल जाए और उसकी हेल्थ के लिए अच्छा भी रहे। कुछ ना कुछ स्कूल जाने से पहले खा के जाना ज़रूरी होता है। यहाँ पे अपने वो अंडे फिनिश कर रही है। यहाँ पे मेरी छोटी बेटी आराम से सोई हुई है, तो मैं आपको उसको भी दिखाती हूँ। और शान भी यहाँ पर देखिए आराम से सोई हुई है, वो अपनी नींद पूरी कर रही है। और चलिए मैं साथ में उसके लिए स्कूल का टिफ़िन रेडी करती हूँ। टिफ़िन रेडी करने के लिए आज मैं उसके लिए बना रही हूँ ओट्स चीला। तो यहाँ पे मैं नॉन स्टिक पैन को सबसे पहले ग्रीस कर लिया है। उसे अच्छे से ग्रीस करने के बाद और ये रहा मेरे ओट्स चीले का बैटर, देख सकते हो। इसमें मैंने थोड़ी सी सब्जियाँ, प्याज, टमाटर वगैरह ऐड किया है, धनिया वगैरह, शिमला मिर्च वगैरह ऐड करके इस तरीके से तैयार कर लिया है। इस टाइम पे मैंने उसके लिए मिर्ची ऐड नहीं की है, पूरे बैटर में प्लेन बैटर है, क्योंकि उसको मैं तीखा कम देती हूँ, उसके लिए हल्के से स्पाइस बनाती हूँ, ज़्यादा नहीं डालती हूँ मिर्ची। तो इस तवे पे मैं अपना बैटर फैला दूँगी इस तरीके से और इसको मैं अच्छे से फैला लूँगी, जिससे एक राउंड शेप देने की कोशिश करूँगी। आप देख सकते हो। इस बैटर को मैं लो मीडियम फ्लेम पर यहीं पे सेकने के लिए छोड़ दूँगी। साथ ही मैं दूसरी तरफ उसके लिए टिफ़िन के लिए फ्रूट्स कट कर लेती हूँ। फ्रूट्स में आज मैं उसको टिफ़िन में दे रही हूँ एप्पल और ड्रैगन फ्रूट। तो यहाँ पे मैंने एप्पल की इस बार आज मैं लंबी लंबी स्लाइसेस में कट किया है इस तरीके से। और ये मैं ड्रैगन फ्रूट भी कट कर लूँगी। मैं उसको आधा ड्रैगन फ्रूट दूँगी और आधे से थोड़ा सा ज़्यादा एप्पल दूँगी, क्योंकि मैं चीला उसके लिए एक ही रखूँगी। जब भी मैं उसका टिफ़िन रेडी करती हूँ तो फ्रूट्स वाला जो सेक्शन होता है मैं उसको अलग डब्बे में पैक करके देती हूँ, जिससे कि सारी चीज़ें सेपरेट रहे, वरना वो मिक्स कर देती है सारी चीज़ों को। इस तरीके से मैंने एप्पल का बीच वाला सीड्स निकाल कर लंबे लंबे स्लाइसेस में कट करके उसके लिए एप्पल रख दिया है। और साथ ही मैं अभी मैं ड्रैगन फ्रूट भी कट करके रख दूँगी। मेरी बेटी को फ्रूट्स खाना बहुत ज़्यादा पसंद है, इसीलिए मैं फ्रूट की क्वांटिटी ज़्यादा रखती हूँ और उसे ड्रैगन फ्रूट स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो मैं उसके लिए हाफ ड्रैगन फ्रूट कट करके रख रही हूँ, और जिससे कि वो टिफ़िन अच्छे से ख़त्म कर लेगी और उसको पूरा पोषण मिलेगा टिफ़िन में। ये मेरी बेटी का फ्रूट्स वाला टिफ़िन रेडी हो गया है, देख सकते हो इस तरीके से मैं टिफ़िन पैक कर दिया उसका। अभी ये मैं चीलों को एक साइड से थोड़ा निकाल रही हूँ, उसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा घी डालूँगी। मैं अपनी बेटी के लिए घी ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ, ऑयल को थोड़ा सा अवॉइड करती हूँ।
उसके लिए कुछ भी बनाना हो, मुझे पराठा या फिर इस टाइप का कुछ भी बनाना हो तो मैं उसके लिए घी यूज़ करती हूँ। इसको अच्छे से फ्लिप कर लेंगे और दोनों साइड से हम वो अच्छे से सेक लेंगे। अगर आप उसको गरम गरम खाओगे तो आपको क्रिस्पी लगेगा, ठंडा होने के बाद इतना ज़्यादा क्रिस्पी नहीं लगता है ये। तो इस तरीके से हम इसे अच्छे तरीके से दोनों साइड से सेक लेंगे। अब बारी आती है इसको पैक करने के लिए। तो मैं अपनी बेटी के टिफ़िन में फॉइल पेपर की जगह इस तरीके का बटर पेपर का यूज़ करती हूँ, जो कि जो कि फॉइल पेपर से ज़्यादा अच्छा होता है। इसीलिए मैं अपनी बेटी को फॉइल पेपर की जगह बटर पेपर में ही उसका टिफ़िन रैप करके देती हूँ। इस तरीके से अभी मैं इसमें अपना चीला रखूँगी, उसको रैप करके अच्छे से उसका टिफ़िन रेडी कर दूँगी। ये मैंने इसका पैक कर दिया है टिफ़िन में। रैप करने के बाद मैंने इसको एक ही फ़ोल्ड किया है, ज़्यादा फ़ोल्ड नहीं किया है क्योंकि मैं सिंगल ही रख रही हूँ उसको, तो ज़्यादा फ़ोल्ड करने की मुझे ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने उसके टिफ़िन में ये रख दिया है चीला, उसके साथ ही मैं इसको दूँगी केचप। केचप से वो खा सकती है, चटनी वगैरह वो नहीं खाएगी क्योंकि थोड़ी स्पाइसी होती है, केचप से वो आराम से खा लेते हैं। तो ये उसका आज का टिफ़िन हो गया है। आज वो हैप्पी हैप्पी खा ली और उसे ओट्स चीला काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आता है, तो मैंने उसके लिए ये पैक कर दिया है। ये उसका स्कूल का टिफ़िन रेडी हो चुका है। अभी मैं जाके उसको रेडी कर देती हूँ। ये मैंने इसका टिफ़िन रेडी कर दिया। मैं इसको इसके स्पून रखना भूल गई थी क्योंकि मैंने फ्रूट्स रखे हैं और तो मैंने इसके स्पून भी रख दिए। ये फाइनली और टिश्यू पेपर रख दिया। ये फाइनली उसका टिफ़िन रेडी हो गया है। और यहाँ पर मेरी बेटी भी रेडी है स्कूल के लिए एकदम। अभी इसके पापा इसको जाएंगे बस स्टॉप तक छोड़ने, जहाँ पर इसकी बस लेने के लिए आती है।